Welcome students in my YouTube channel chemistry by Dr Amit Sharma में। तो आज हम कवर करने वाले हैं Unit-5 polymer and polymerization. तो पॉलीमर को बीटेक में इसलिए इंक्लूड किया गया है क्योंकि आज हम अपने चारों तरफ देखें तो चाहे वो एडेसिव की फॉर्म में देखें, कारपेट्स की फॉर्म में देखें, कॉस्मेटिक की फॉर्म में देखें, fertiliser, plastic, fabrics, rubber, paints, चारों तरफ हमें POLYMERS ही नजर आते हैं। तो इंजीनियर किस तरीके से पॉलीमर को बनाएंगे, उनके क्या-क्या बेनिफिट होंगे, POLYMERS में किस तरह की प्रॉपर्टीज होंगी, कैसे उनकी प्रॉपर्टी एनहेंस होती हैं, तो इसलिए हम पढ़ेंगे आज पॉलीमर एंड पॉलीमराइजेशन। तो स्टार्ट करते हैं polymers. The word polymer is taken from the Greek word poly and meros. Poly means many and meros means parts और यूनिट्स। तो वास्तव में क्या होता है, कोई भी पॉलीमर छोटी छोटी स्मॉल रिपीटेड यूनिट के मिलने से बना होता है। जो ये छोटी छोटी यूनिट होती है इनको बोलते हैं मोनोमर और पूरे बड़े मॉलिक्यूल को बोलते हैं पॉलीमर। जैसे आप एक गेंदा का फूल ले लो तो उसे केवल एक फ्लावर बोलेंगे, पर जब बहुत सारे गेंदा के फूल को आप एक माला में परो देंगे, यानी कि एक धागे में परो देंगे, तो उससे एक माला बन जाएगी, तो उसे बोलेंगे हम एक गार्लैंड। तो इसी तरीके से छोटे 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 मॉलिक्यूल को मिला के एक बड़ा मॉलिक्यूल बना देंगे, तो that's called polymer. So polymers are the high molecular masses compounds which are formed by the combination of large number of small repeating units. These small repeated units are called monomers and whole molecule is called polymer, and this process is called polymerization. तो जब छोटे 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 बहुत सारे मॉलिक्यूल मिलके आपस में एक बहुत बड़ा हाई मॉलिक्यूलर वेट का एक मॉलिक्यूल बनाएंगे तो उस मॉलिक्यूल को बोलेंगे हम पॉलीमर और इस प्रोसेस को बोलेंगे पॉलीमराइजेशन। वास्तव में जो प्रोसेस होता है पॉलीमराइजेशन का, उसमें एन नंबर छोटे छोटे बहुत सारे मॉलिक्यूल आपस में मिलकर एक पॉलीमर बनाते हैं, उस प्रोसेस को ही बोलते हैं हम polymerization. So the process of transformation of N number of monomers into a polymer is called polymerization. अब पॉलीमर इतना है क्योंकि बहुत छोटे छोटे मोनोमर से मिलकर बना हुआ है, तो हम इसका क्लासिफिकेशन करेंगे। तो क्लासिफिकेशन अलग-अलग तरीके से होता है, उसका एक क्राइटेरिया होता है, तो हर क्राइटेरिया के ब्याह पे हम हर तरीके अलग-अलग तरीके से पॉलीमर को क्लासीफाई करेंगे। तो क्लासिफिकेशन ऑफ पॉलीमर, तो पहला polymers can be classified as follows. Number 1, on the base of origin और सोर्स, यानी कि कोई पॉलीमर कहां से हमको मिला हुआ है, कहां से उसकी सोर्स है, ओरिजिन कहां से हुआ है, उसके ब्याह पे हम POLYMERS को तीन पार्ट में डिवाइड करते हैं। On the base of origin और source, polymers can be divided into three parts. Number A, नेचुरल पॉलीमर। तो नाम से पता चला जो नेचर से मिले। तो the polymer which is obtained या which are obtained from nature, that is plants and animals, are called natural polymer. तो जो नेचर में मिलेंगे उनको बोलते हैं हम नेचुरल पॉलीमर। अब नेचर में या तो वो प्लांट से मिलेंगे या एनिमल से, तो इनको हम दो पार्ट में डिवाइड करते हैं। These are further divided into two parts. Number first, plant polymers. Those polymers which are obtained from plants are called plant polymers. तो जो हमें प्लांट से मिलेंगे that's called plant polymer. जैसे for example cellulose, cotton, jute, sun hemp, natural rubber etcetera. Second one, animal polymers. So those polymers which are obtained from animals are called animal polymers. तो जो हमको एनिमल से मिलेंगे उन्हें एनिमल पॉलीमर बोलते हैं, जैसे wool, silk, rayon etcetera. B part, semi synthetic polymers. अब ये सेमी सिंथेटिक का मतलब होगा जो नेचुरल से सिंथेसाइज किया जाए, यानी कि नेचुरल पॉलीमर के साथ कुछ केमिकल ट्रीटमेंट कर जाए। तो those polymers which are synthesized from the natural polymer are called semi synthetic polymers. For example vulcanized rubber, cellulose acetate, cellulose nitrate etcetera. Synthetic polymers, those polymers which are synthesized in the laboratory from chemicals are called synthetic polymer. जिनको हम प्योरली पूरी तरीके से केमिकल से लैब के अंदर बनाते हैं उन्हें बोलते हैं हम synthetic polymers. For example polythene, polyvinyl chloride, polystyrene, nylon six six etcetera. इसके बाद सेकंड क्लासिफिकेशन जो हम करेंगे on the basis of structure. तो on the basis of structure polymers can be divided into three parts. अब स्ट्रक्चर के यहाँ पर भी तीन पार्ट में डिवाइड करते हैं। Number one, linear polymers. Those polymers which are linear in shape, यानी कि जिनकी शेप कैसी हो, बिल्कुल एक लाइन की तरह हो, लीनियर हो, उन्हीं को बोलते हैं हम linear polymers. For example high density polythene, PVC का मतलब पॉलीविनाइल क्लोराइड, टेफ्लॉन एसेट्रा। तो डायग्रामेटिकली आप देखें तो ये इस तरीके से लाइन की तरह ऑब्जर्व हो रहे हैं, that's called linear polymer. यदि मैं मोनोमर के फॉर्म में दिखाऊं तो बहुत सारे मोनोमर देखो एक लाइन की फॉर्म में आपस में जुड़ जाए तो उससे कौन सा बनेगा, लीनियर पॉलीमर। बी बोलेंगे हम ब्रांच चेन और साइड चेन POLYMERS. तो those polymers which contain small branches and side chains are called branch chain और साइड चेन पॉलीमर। इसमें छोटी छोटी ब्रांचेस निकल आती है फंक्शनल ग्रुप की वजह से, तो उन्हें बोलते हैं branch chain polymer. For example low density polythene, polyacrylonitrile, polystyrene, PMMA. PMMA stands for polymethylene methyl methacrylate, इसको ल्यूसाइट भी बोलते हैं। तो इस तरीके से इनके अंदर साइड चेन होती है, ब्रांचेस होती हैं। तो ये देखो आप लीनियर पॉलीमर के अंदर छोटी छोटी ब्रांच निकलाए तो उसे बोलते हैं ब्रांच चेन और साइड चेन POLYMERS. इसको मोनोमर के फॉर्म में भी दिखा सकते हैं, तो इस तरीके से भी आप दिखा सकते हैं इसको।
सी की बात करेंगे हम क्रॉस लिंक्ड और नेटवर्क POLYMERS. तो those polymers in which linear polymers are joined together by cross linking are called cross link और नेटवर्क पॉलीमर। इन पॉलीमर में क्या होता है कि बहुत सारे लीनियर पॉलीमर आपस में क्रॉस लिंक के द्वारा आपस में जुड़ जाते हैं, तो इसलिए इनको बोलते हैं क्रॉस लिंक और नेटवर्क पॉलीमर, जैसे vulcanised rubber, bakelite, urea formaldehyde etcetera. तो यहाँ देखिए आप डायग्राम में बहुत सारे लीनियर पॉलीमर आपस में क्रॉस लिंक करके जुड़े हुए हैं, तो इसको इस तरीके से भी हम दिखा सकते हैं, बहुत सारे लीनियर पॉलीमर आपस में क्रॉस लिंकिंग से जुड़ गए। इसके बाद नेक्स्ट क्लासिफिकेशन हम पढ़ेंगे, classification number 3, on the basis of monomers. ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसके ऊपर शॉर्ट नोट टाइप आ सकता है, डिफरेंस आ सकता है, तो इसके ऊपर आपको इंपॉर्टेंस ध्यान देना है। On the basis of monomers, on the basis of monomer यानी कि किन किन मॉलिक्यूल से, छोटे छोटे मॉलिक्यूल से मिलकर बना हुआ है, वो एक ही तरह के या अलग अलग तरह के, तो POLYMERS को दो पार्ट में डिवाइड करते हैं। On the basis of monomers polymers can be divided into two parts. Number 1 homopolymer. Homo का मतलब सेम, यानी कि जो एक ही तरह के मोनोमर के मिलने से बनेगा उसे बोलते हैं होमोपॉलीमर। तो those polymers which are formed by the combination of two और मोर सेम काइंड ऑफ मोनोमर्स, दो या दो से ज्यादा एक ही तरह के मोनोमर के मिलने से जो बनेगा उसी को बोलते हैं हम homopolymers. For example polythene, polyvinyl chloride, PN polyacrylonitrile, PS polystyrene, PMMA polymethyl methacrylate, Teflon, neoprene rubber, isoprene rubber. These are the example of homopolymers. Second one copolymer. Co का मतलब एक से ज्यादा तरह के मोनोमर, तो those polymers which are formed by the combination of two or more different kind of monomers are called copolymers. For example, Buna N, Buna S, nylon 6,6, nylon 6,10, nylon 6, butyl rubber, bakelite, etcetera. तो यहाँ पे थोड़ा सा एक कनेक्शन करना चाहूंगा, ये जो नायलॉन 6 है ये होमोपॉलीमर है, ये नायलॉन 6,2 या नायलॉन 6,10 या नायलॉन 6,6 आता है। तो nylon 6 is not the part of, uh, copolymer, nylon 6 is the homopolymer. तो ये ध्यान रखें, थोड़ा करेक्शन कर लेंगे। आगे बढ़ते हैं next, number 4, on the base of polymerization. तो on the basis of polymerization polymers can be divided into two parts, यानी कि मोनोमर से जो पॉलीमर बना है उसने कौन सा प्रोसेस फॉलो किया है, उस प्रोसेस को बोलते हैं पॉलीमराइजेशन। तो on the basis of polymerization polymers can be divided into two parts. Number 1 addition polymer और चेन ग्रोथ POLYMERS. तो इसमें क्या होता है, जब बहुत सारे मोनोमर आपस में केवल जुड़ जाएं कोई भी बाई प्रोडक्ट ना निकले, तो उसे बोलते हैं एडिशन। तो those polymers which are formed by the addition of two और मोर सेम और डिफरेंट, यहाँ पे सेम भी हो सकते हैं डिफरेंट भी हो सकते हैं, पर दो या दो से ज्यादा मोनोमर के जुड़ने से। तो those polymers which are formed by the addition of two और मोर सेम और different type of monomers are called addition polymers और chain growth polymers, and this process called addition polymerization और chain growth polymerization. For example, जितने भी प्लास्टिक के एग्जांपल थे, पॉलीथीन, पॉलीविनाइल क्लोराइड, पॉलीएक्राइलोनाइट्राइल, तो पॉलीएक्राइलोनाइट्राइल को हम बोलते हैं ऑर्लोन, पीएस पॉलीस्टाइरीन को बोलते हैं हम स्टायरोफोम या थर्मोकोल, पीएमएमए पॉलीमिथाइल मैथ एक्राइलेट को हम कॉमन बोलते हैं ल्यूसाइट, टेफ्लॉन इसका नेम होता है पॉलीटेट्राफ्लोरोएथीन। ये सारे के सारे प्लास्टिक के एग्जांपल हैं। इसके बाद neoprene rubber and isoprene rubber are the example of addition polymers और चेन ग्रोथ POLYMERS. सेकंड वन बात करेंगे हम CONDENSATION POLYMERS. कंडेंसेशन को बोलते हैं हम स्टेप ग्रोथ पॉलीमर, क्योंकि स्टेप बाय स्टेप ग्रोथ करते हैं। अब जब भी दो मोनोमर आपस में जुड़े और उनमें से एक छोटा सा मॉलिक्यूल बाहर निकले तब वो जुड़ पाए, तो उसे बोलते हैं हम कंडेंसेशन। तो those polymers which are formed by the combination of two और मोर सेम और different type of bifunctional monomer. तो यहाँ कंडीशन आती है कि जो मोनोमर होंगे वो बाईफंक्शनल होंगे। बाईफंक्शनल का मतलब एक ही मोनोमर के अंदर दो फंक्शनल ग्रुप, चाहे वो दोनों फंक्शनल ग्रुप सेम हो या डिफरेंट हो, पर दो फंक्शनल ग्रुप होंगे तो बाईफंक्शनल मोनोमर जब जुड़ेंगे, तो जब वो जुड़ेंगे तो उनमें से एक छोटा मॉलिक्यूल बाहर एलिमिनेट होगा। तो इस तरीके से बोलते हैं हम कंडेंसेशन। तो those polymers which are formed by the combination of two और मोर सेम और different type of bifunctional monomers with the elimination of small molecule are called condensation polymer और step growth polymers, and this process called condensation polymerization और step growth polymerization. For example nylon six six, nylon six ten, nylon six, bakelite, these are the example of condensation polymerizations. इसके बाद next classification number 5, it is one of the most important classification on the base of tacticity. अब ये TACTICITY क्या होती है आपको मालूम है, जितने भी मॉलिक्यूल पॉलीमर हैं वो ऑर्गेनिक है, कार्बन उनमें मेन है, कार्बन की वैलेंसी होती है 4, टेट्रावैलेंस। तो कुछ एटम्स अबव द प्लेन होते हैं, कुछ बिलो द प्लेन होते हैं, कुछ ऑन द प्लेन होते हैं। तो उन एटम्स का एक ग्रुप ऑफ एटम्स का फंक्शनल ग्रुप का अरेंजमेंट कैसा है थ्री डायमेंशन में, उसी को बोलते हैं हम tacticity. So the three dimensional arrangement of atoms, group of atoms और functional group along polymeric chain is called tacticity. On the basis of tacticity, polymers can be divided into three parts. Number one, एटेक्टिक पॉलीमर। एटेक्टिक का मतलब होता है रैंडम अरेंजमेंट, कभी अबव द प्लेन आ जाए, कभी बिलो द, कभी बिलो द प्लेन, कभी अबव द प्लेन, कोई रेगुलर पैटर्न ना हो, रैंडम पैटर्न हो, तो उसे बोलते हैं एटेक्टिक। तो those polymers in which atoms, group of atoms और functional group are present randomly along polymeric chain are called atactic polymer. For example देखो यहाँ पे कार्बन की एक चेन दिखाई हुई है इस तरीके से, जो स्ट्रेट लाइन में आपको दिखाई हुई है, ये ऑन द प्लेन है और इसके ऊपर जो फंक्शनल ग्रुप आए, एक बिलो द प्लेन एक अबव द प्लेन। तो यहाँ पे मिथाइल ग्रुप देखो, मिथाइल ग्रुप एक बार above the plane, below the plane, यहाँ पे बिलो द प्लेन, फिर अबव द प्लेन, फिर अबव द प्लेन, फिर बिलो द प्लेन, फिर बिलो द प्लेन, फिर अबव द प्लेन, फिर अबव द प्लेन। इसका मतलब कोई रेगुलर पैटर्न नहीं आ रहा, रैंडम आ रहा है, तो इसे बोलते हैं हम एटेक्टिक पॉलीमर। बी पार्ट बात करेंगे हम आइसोटेक्टिक पॉलीमर। आइसो का मतलब सेम साइड, तो those polymers in which atoms, group of atoms और functional group are present at the same side. हम सेम एटम या सेम ग्रुप की बात कर रहे हैं, सेम फंक्शनल ग्रुप की, जो पॉलीमर की चेन के एक ही तरफ आ जाए उसे बोलते हैं हम आइसोटेक्टिक POLYMERS. तो those polymers in which atoms, group of atoms और functional group are present at the same side along polymeric chain are called isotactic polymer. For example यहां देखो मिथाइल ग्रुप को ही देखते हैं, तो ये अबव द प्लेन, फिर अबव द प्लेन, फिर अबव द प्लेन, फिर अबव द प्लेन, फिर above the plane, above the plane, above the plane और फिर से अबव द प्लेन, यानी कि जो मिथाइल ग्रुप है वो अबव द प्लेन है, सेम साइड है, तो इसलिए बोल दिया isotactic polymer. C is syndiotactic polymer. Syndiotactic का मतलब ऑल्टरनेटिवली, ऑल्टरनेटिवली एक बार अबव एक बार बिलो, एक बार अबव एक बार बिलो। तो those polymers in which atoms और ग्रुप ऑफ एटम्स और functional group are present at the alternate side, alternate side along polymeric chain are called syndiotactic polymer. तो डायग्राम में देखते हैं, तो मिथाइल ग्रुप को ये ऑब्जर्व करते हैं, एक बार अबव द प्लेन, दूसरी बार बिलो द प्लेन, फिर अबव द प्लेन, फिर बिलो द प्लेन, फिर अबव द प्लेन, फिर बिलो द प्लेन, फिर अबव द प्लेन, फिर बिलो द प्लेन। हाँ, यहाँ ध्यान रखना, पहले कार्बन को हमने छोड़ दिया जिसपे दो हाइड्रोजन है, दूसरे कार्बन पे ये ग्रुप दिखाएं, तीसरे पे फिर दो हाइड्रोजन है, फिर चौथे पे ग्रुप दिखाएं, फिर पांचवें पे दो हाइड्रोजन है, फिर छठे पे ये दो ग्रुप दिखाएं। तो इस तरीके ध्यान रखना। तो हम ऑल्टरनेट इसमें चल रहे हैं, पर लेकिन ये जो मिथाइल ग्रुप आया है, एक बार ऊपर एक बार नीचे, एक बार ऊपर एक बार नीचे, तो यानी कि ऑल्टरनेट साइड में आ रहा है, तो इसलिए इसको बोल दिया सिंडायोटेक्टिक POLYMERS. इसके बाद classification number 6, on the base of intermolecular interaction, यानी कि जिन मोनोमर से मिलकर पॉलीमर बना हुआ उनके बीच में कौन सी फोर्स है, तो उस फोर्स के बेस पे भी पॉलीमर को हम क्लासिफाई करते हैं। तो on the base of intermolecular interaction polymers can be divided into 4 parts. वो चार पार्ट कौन से? Thermoplastic, तो इसके ऊपर भी शॉर्ट नोट आता है या डिफरेंस आता है कि थर्मोप्लास्टिक और THERMOSETTING PLASTIC में क्या डिफरेंस है, तो बात करेंगे। Thermoplastic, those polymers which become soft on heating and hard on cooling again and again are called thermoplastics. They can be remolded, reshaped and redesigned. तो आप जानते हो यदि आपने एक प्लास्टिक की कोई पेन ली, प्लास्टिक वाली या प्लास्टिक की कोई आपने, अ, इस तरह की डंडी ले ली आपने और उसको गर्म करना चालू किया, गर्म करने पर वो सॉफ्ट हो जाएगी, आप उसको फोल्ड करना चाहो, इस तरीके से गोल बनाना चाहो तो गोल बना दोगे, इस तरीके से उसको जिग जैग जिग जैग करो तो जिग जैग हो जाएगी, पर ठंडी करने पे फिर वैसी हो जाएगी, फिर गर्म करोगे फिर सॉफ्ट हो जाएगी, फिर आप उसको किसी भी शेप में कर दो। तो ऐसे पॉलीमर को बोलते हैं हम थर्मोप्लास्टिक। तो those polymers which become soft on heating and hard on cooling again and again are called thermoplastic. They can be remolded, reshaped and redesigned. For example, तो थर्मोप्लास्टिक के एग्जाम्पल जो है PE, that is polythene, PVC, polyvinyl chloride, PAN, polyacrylonitrile जिसको ऑर्लोन भी बोलते हैं, PS, पॉलीस्टाइरीन जिसको स्टायरोफोम और थर्मोकॉल भी बोलते हैं, PMMA, polymethyl methacrylate जिसको हम ल्यूसाइट भी बोलते हैं, टेफ्लॉन जिसको हम पॉलीटेट्राफ्लोरोएथिलीन भी बोलते हैं। These all are the example of thermoplastic. B, thermosetting plastic. Setting word से आपको मालूम है कि सीमेंट सेट हो जाता है तो हार्ड हो जाता है, सेट हो गया अब उसके बाद उसको चेंज नहीं कर पाएंगे। तो those polymers which becomes soft on heating and hard on cooling once are called thermosetting plastic. They cannot be remolded, reshaped and redesigned. तो जो प्लास्टिक एक बार गर्म करने पर सॉफ्ट हो जाए और ठंडी करने पर हार्ड हो जाए, पर उसको बार-बार हम सॉफ्ट ना कर पाए, तो ऐसी प्लास्टिक को बोलते हैं हम THERMOSETTING PLASTIC. इनको हम रीशेप या रिमोल्ड नहीं कर सकते, तो they can not be remoulded, reshape और रीडिजाइंड। फॉर एग्जाम्पल बैकेलाइट, तो देखा होगा जिसके इलेक्ट्रिकल स्विचेस बने होते हैं, तो ये क्या होती है, it is Bakelite. Bakelite को बोलते हैं हम पॉलीफिनॉल फॉर्मेल्डिहाइड। इसको गर्म करने पर ये बार-बार सॉफ्ट नहीं होगी और ना इसकी शेप चेंज होगी, तो इसलिए इसको क्या बोल दिया हमने, THERMOSETTING PLASTIC. इसके अलावा urea formaldehyde, melamine formaldehyde etcetera, these are the example of thermosetting plastic. इसके बाद सी पार्ट होता है FIBRES. FIBRES का मतलब आप जानते हैं धागे, धागे की तरह, या जिनसे रस्सियां बनती है, जिनसे कपड़े बनते हैं। तो those polymers which have thread like structure and high tensile strength are called fibres. For example, कुछ एग्जांपल मैं नेचुरल देता हूं, कॉटन, जूट, सन हेम्प, तो ये silk, rayon, these are the example of natural fibres. और सिंथेटिक फाइबर में nylon six six, nylon six ten, nylon six जिसको परलोनेल बोलते हैं, टेरेलिन जिसको डेक्रॉन भी बोलते हैं, Kevlar, Glyptal, these are the example of fibres.
Next D, elastomers और RUBBERS. इलास्टोमर, इलास्टिक यानी कि जिनके अंदर ऐसी नेचर होगी जिनको खींचा जा सके, यानी कि जो स्ट्रेच हो जाए, तो those polymers which are elastic in nature are called elastomers और rubbers. They can be stretch by applying force and retain their original shape as the force is remove. तो वो पॉलीमर जिनके अंदर इलास्टिक नेचर होती है उन्हीं को बोलते हैं हम इलास्टोमर और रबर। इनको हम स्ट्रेच कर सकते हैं फोर्स लगा के, और जैसी फोर्स हटाएंगे तो ये वापस अपनी ओरिजिनल शेप में आ जाते हैं, तो इनको बोलते हैं हम इलास्टोमर और rubber. For example Buna N, Buna S, butyl rubber, isoprene rubber, neoprene rubber, Thiokol rubber etcetera. इसके बाद नेक्स्ट क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे, classification number 7, on the base of environmental degradation, यानी कि जो पॉलीमर है वो एनवायरमेंट में डिग्रेड हो रहा है या परसिस्ट कर रहा है। डिग्रेड हो रहा है तो किस तरीके से डिग्रेड हो रहा है, तो उसके भी पे हम पॉलीमर को डिवाइड करते हैं दो पार्ट में। तो on the base of environmental degradation polymers can be divided into two parts. Number A, non biodegradable polymer. तो जो पॉलीमर डिग्रेड नहीं होते हैं, क्योंकि मेन प्रॉब्लम जो पॉलीमर है सिंथेटिक, उनके साथ यही प्रॉब्लम है कि वो एनवायरमेंट में परसिस्ट कर जाते हैं और पॉल्यूशन क्रिएट करते हैं, क्योंकि वो डिकम्पोज नहीं होते। तो ऐसे पॉलीमर को बोलते हैं non biodegradable polymer. Those polymers which cannot be decomposed by microorganism into simpler substances are called non-biodegradable polymer. For example, जैसे आप यदि कोई प्लास्टिक का टुकड़ा लो और उसको जमीन के अंदर गाड़ दो, क्या होगा? कुछ साल बाद, कुछ महीनों बाद या कुछ और ज्यादा 10 साल बाद, 15 साल बाद, 20 साल बाद भी देखोगे तो वो प्लास्टिक का टुकड़ा वैसा का वैसा ही रहेगा, वो डिकम्पोज नहीं होगा। तो ऐसे पॉलीमर को बोलते हैं हम non biodegradable polymer. For example, जितने भी आपने प्लास्टिक पढ़े थे, THERMOPLASTIC या THERMOSETTING PLASTIC, वो सारे के सारे नॉन बायोडिग्रेडेबल होते हैं। Polythene, polyvinyl chloride, polyacrylonitrile, polystyrene, polymethyl methacrylate, Teflon, Bakelite, these all are the example of non biodegradable polymer. These are threat to the our environment. ये एनवायरमेंट के लिए थ्रेट्स हैं क्योंकि इनकी वजह से पॉल्यूशन क्रिएट होता है। सेकंड वन हम पढ़ेंगे बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर। बायोडिग्रेडेबल का मतलब जो आसानी से नेचर के अंदर डिकम्पोज हो जाए। जैसे फॉर एग्जांपल आपने कॉटन ली, जमीन के अंदर दबा दी, कुछ टाइम बाद वो खत्म हो जाएगी। आपने जूट लिया, सन हेम्प लिया, उसको जमीन के अंदर दबा दिया, बोरी उसको अंदर जमीन के दबा दिया, कपड़े को जमीन के अंदर दबा दिया, तो आठ एक साल दो तीन साल बाद वो क्या हो जाएगा, वो पूरी तरीके से डिग्रेड हो जाएगा। तो those polymers which can be decomposed by micro organism into simpler substance are called biodegradable polymer. For example कुछ नेचुरल के एग्जांपल है कॉटन, जूट, सन हेम्प, और सिंथेटिक का एग्जांपल है P H B V. P H B V की फुल फॉर्म पॉलीब्यूटाहाइड, सॉरी Poly beta hydroxy butyrate co beta hydroxy valerate. तो पी एच बी वी एक सिंथेटिक बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर है, इसके ऊपर शॉर्ट नोट भी आता है तो वो मैं अलग वीडियो में कराऊंगा, तो वो बहुत इंपॉर्टेंट है। Write short note on biodegradable polymer preparation and application. तो पी एच बी वी के ऊपर बात करेंगे, poly beta hydroxy butyrate co beta hydroxy valerate. इसके बाद नेक्स्ट क्लासिफिकेशन हम करेंगे on the basis of electrical conductivity, कि पॉलीमर के अंदर से इलेक्ट्रिसिटी पास होती है या नहीं। तो on the base of electrical conductivity polymers can be divided into two parts. तो आप जानते हैं कि बहुत सारे पॉलीमर जैसे प्लास्टिक है, रबर है, फाइबर है, इनके अंदर से इलेक्ट्रिक करंट पास नहीं होता है। तो those polymers which can not conduct electricity through themselves are called non conducting polymer. तो पहले नंबर पर आएगा non conducting polymers. Those polymers which can not conduct electricity through themselves are called non conducting polymer. तो जैसे for example polythene, polyvinyl chloride, तो आपने देखा होगा वायर जो होती है, इन वायरों के ऊपर क्या चढ़ा होता है, यस पीवीसी चढ़ी होती है, पॉलीविनाइल क्लोराइड, तो ये करंट पास नहीं करती। इस आपने देखा होगा स्क्रू ड्राइवर वगैरह के ऊपर प्लास्टिक लगी होती है तो वहां भी करंट पास नहीं होता। रबर चढ़ी होती है, रबर के ग्लव्स होते हैं, उनमें करंट पास नहीं होता। तो these are called non conducting polymers. इसके बाद बात करेंगे हम कंडक्टिंग पॉलीमर। कंडक्टिंग पॉलीमर का मतलब जिनके अंदर से इलेक्ट्रिसिटी पास हो जाए। तो those polymers which can conduct electricity through themselves are called conducting polymers. अब इसके पीछे वजह क्या थी कंडक्टिंग पॉलीमर बनाने के पीछे साइंटिस्टों की, कि पॉलीमर के अंदर बहुत क्वालिटी होती है। पॉलीमर लाइट वेट होता है, सस्ता होता है, पॉलीमर की ड्यूरेशन बहुत टाइम के लिए होती है, बहुत ड्यूरेबल होता है। एनवायरनमेंट्स में इसका डिकम्पोज, एनवायरनमेंट का से कोरोजन नहीं होता, इसका कोरोड नहीं होता ये आसानी से। लाइट वेट है, मोल्डेबल है, सुटेबल है। तो इस तरीके से कंडक्टिंग पॉलीमर, उसके अंदर कंडक्शन आ जाए तो वो बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाएगा। तो those polymers which can conduct electricity through themselves are called conducting polymer. For example polyacetylene, polyaniline, polypyrrole, polythiophene, polyparaphenylene, polyphenylene vinylene, PPV बोलते हैं जिसे, एंड पॉलीफ्यूरॉन। तो ये सारे एग्जाम्पल हैं कंडक्टिंग पॉलीमर। तो कंडक्टिंग पॉलीमर के ऊपर आपका एक सेवन मार्क्स का क्वेश्चन डिटेल में आता है, उसकी प्रोबेबिलिटी बहुत ज्यादा होती है कंडक्टिंग पॉलीमर। तो उसके ऊपर यदि आप, अ, मेरे को कमेंट करोगे कि सर कंडक्टिंग पॉलीमर के ऊपर भी वीडियो बना दो तो मैं डालूंगा, तो पहले आप जरूर कमेंट करें। तो इस तरीके से आज हमने पढ़ा कि POLYMERS क्या होते हैं। तो जब छोटे-छोटे मोनोमर आपस में मिलके एक हाई मॉलिक्यूलर मास का कंपाउंड बनाते हैं तो उसे बोलते हैं हम पॉलीमर, और छोटे-छोटे मॉलिक्यूल बोलते हैं मोनोमर। और एन नंबर ऑफ मोनोमर को जुड़ के एक पॉलीमर बनने के प्रोसेस को बोलते हैं पॉलीमराइजेशन।
अब बात करते हैं क्लासिफिकेशन। पहला हमने किया on the basis of origin और सोर्स, इनको तीन पार्ट में डिवाइड किया, नेचुरल जिसको हमने एनिमल और प्लांट में डिवाइड कर दिया, फिर किया सेमी सिंथेटिक और सिंथेटिक। उसके बाद दूसरा क्लासिफिकेशन किया on the basis of structure, तीन पार्ट में डिवाइड किया, number one linear, second one branch chain और side chain, third one cross link और नेटवर्क। उसके बाद तीसरा क्लासिफिकेशन बहुत इंपॉर्टेंट था on the base of monomers, दो पार्ट में, होमोपॉलीमर जो एक ही तरह के मोनोमर से मिलकर बनेंगे, कोपॉलीमर जो एक से ज्यादा तरह के मोनोमर से मिलकर बनेंगे। उसके बाद चौथा क्लासिफिकेशन किया on the base of polymerization, addition polymerization जो ऐड होने से बनेंगे, कंडेंसेशन पॉलीमर जो कंडेंस होने से बनेंगे, यानी कि जब कंबाइंड होंगे तो एलिमिनेशन भी होगा स्मॉल मॉलिक्यूल का। उसके बाद नेक्स्ट क्लासिफिकेशन किया पांचवा on the base of tacticity. TACTICITY के व्याप पे तीन तरह के, एटैक्टिक यानी कि रैंडम अरेंजमेंट, आइसोटैक्टिक यानी कि सेम साइड अरेंजमेंट, सिंडायोटैक्टिक यानी कि ऑल्टरनेट अरेंजमेंट। उसके बाद छठा क्लासिफिकेशन किया on the base of intermolecular interaction, चार पार्ट में डिवाइड किया, THERMOPLASTIC बार बार सॉफ्ट कर दो, बार बार हार्ड हो जाते हैं, बार बार रीमोल्ड रीशेप कर सकते हैं। THERMOSETTING एक ही बार हार्ड होंगे, उसके बाद रीमोल्ड रीशेप नहीं होंगे। Fibres thread like structure, high tensile strength और इलास्टोमर्स और RUBBERS। उसके बाद क्लासिफिकेशन किया on the basis of environmental degradation. अब एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन के ब्याह पे दो तरह के पॉलीमर बताए, नॉन बायोडिग्रेडेबल जो डिकम्पोज नहीं होते माइक्रो ऑर्गेनिज्म के द्वारा, और बायोडिग्रेडेबल जो डिकम्पोज होते हैं माइक्रो ऑर्गेनिज्म के द्वारा। और नंबर नेक्स्ट एट हमने क्या classification on the base of electrical conductivity, non conducting polymer जिनके अंदर से इलेक्ट्रिसिटी पास नहीं होती, और कंडक्टिंग पॉलीमर जो इलेक्ट्रिसिटी पास कर सकते हैं। तो इस तरीके से आपने देखा कि आज हमने क्लासिफिकेशन पढ़ा POLYMERS का और बेसिक इंट्रोडक्शन POLYMERS का पढ़ा। तो होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें जिसका नाम है chemistry by Dr Amit Sharma, जिसका लिंक ये आपके सामने प्रेजेंट है। तो यदि वीडियो आपको अच्छी लगी हो इसको लाइक करें, कमेंट करें, चैनल को शेयर करें और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। आपका मोटिवेशन जो होगा और आपकी लाइक होती है, कमेंट होते हैं, तो वो हमें मोटिवेट करते हैं, जिससे मैं और वीडियो बनाने के लिए इंस्पायर होता हूँ कि इंस्पिरेशन मिलती है मेरे को कि और वीडियो बनाऊं अपने स्टूडेंट्स के लिए। तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें और किस वीडियो की आपको डिमांड है वो मेरे को कमेंट बॉक्स में लिख के भेजें, तो मैं उस पर वीडियो बनाऊंगा आगे। होप आपको वीडियो पसंद आए। Thank you.